हेलो स्टूडेंट्स, मैं प्रणय वर्मा स्वागत करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जो होता है फ्रॉम 8 टू 12th education, वो भी बिल्कुल फ्री में। यहां पे आपको किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए या कोई भी वीडियो देखने के लिए कोई चार्ज नहीं देना है। 100% फ्री एजुकेशन आपको यहां पे मिलेगी। और ऐसा भी नहीं है कि आप लोग कुछ वीडियो देखो उसके बाद आपके पास कुछ ओटीपी आएगा फिर आप लोग उसको पेमेंट करो, ऐसा कुछ नहीं है। 100% फ्री एजुकेशन है, मतलब 100% फ्री। चलिए आज करने जा रहे हैं हम लोग Bihar Board से कक्षा आठवीं गणित, और आज करेंगे इसका अध्याय 10 है जिसका नाम क्या था, घातांक और घात। और आज करेंगे इसके MCQs. जी हां, बहुविकल्पीय प्रश्न आज हम इसके करने वाले हैं और देखते हैं इसके लिए कौन-कौन से क्वेश्चन है जो हमने आपके लिए चुने हैं। चलिए सबसे पहले आपके सामने क्वेश्चन चालू होता है। छोटे-छोटे फॉर्मूले भी मैंने यहां पर लिए हैं ताकि आपको उनका भी बहुत अच्छा सा नॉलेज आए। अगर आधार समान है और अगर बीच में गुणा का निशान है तो घातें क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। तो हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, यह है, जो कि बहुत ही इजी है। मैंने आपको फॉर्मूला भी बताया है और ये भी है यहां पर हमारा आंसर। देखिए कैसे, यहां पर मैंने आपको बताया भी है कि हमारा अगर आधार समान होता है, आधार क्या होता है भैया, ये आधार मतलब ये और ये एक है, है ना, और घातें क्या हो गई यहां पर, जुड़ गई। आधार समान होता है, घातें जुड़ जाती है, तो यहां पर क्या हो गया, हमारा आंसर सही है, जो कि सेकंड नंबर का, ठीक है ना। फॉर्मूला इसलिए लिया ताकि फॉर्मूले का भी यूज आना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगर आधार, अगर बीच में भाग का निशान है, है ना, तो ये आपको या तो ऐसा भी दिया जा सकता है या आपको ये ऐसा भी दिया जा सकता है, ठीक है। इसका मतलब ये है, इसको बहुत से तरीके से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं कि भैया ये भी है, इसको अगर ऊपर लेकर आएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा। अब ये माइनस का हो गया तो ये क्या हो गया, ये वही वाली घात बन गई हमारी, ठीक है। जब इसको ऊपर लेके आ गए तो माइनस का हो गया और ऊपर नहीं लेकर आए तो ये ऐसा रहा, तो यहां पर इसका आंसर क्या हो गया, ये हो गया। मतलब बहुत तरीके हैं समझने के, आप जिससे इसको समझ सको समझ सकते हो। तो इसका भी आंसर क्या होगा, m minus N होगा। ऐसा भी पूछ सकते हैं या ऐसा भी पूछ सकते हैं, ठीक है। आया समझ में? चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं क्या दिया हुआ है। अगर यहां पर आपको एक चीज यहां पे समझ में आ रही होगी कि यहां पर आधार अलग अलग है, यहां पे आधार अलग अलग है, a की पावर m और b की पावर m, आधार अलग अलग है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, a इंटू बी और उसकी होल पावर बन जाएगी m, ये ऐसा हो जाता है। आया समझ में? तो ये हमारा जो राइट आंसर इसका क्या है, वो ये है। आया समझ में? इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं, दोनों तरीके हमारे पास लिखने के, तो बहुत ही आसान है क्वेश्चन ये, ये हो गया सॉल्व। आगे बढ़ते हैं।
यदि a की पावर जीरो हो तब, हमने फॉर्मूले में बताया है कि अगर a की पावर अगर जीरो होती है तो उसका आंसर क्या होता है, मतलब किसी भी संख्या की पावर अगर जीरो होती है तो उसका आंसर क्या आता है, वन आता है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो कि हमने आपके लिए रखी हैं ताकि आपको एक फॉर्मूले का भी नॉलेज हो, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, यहां पर m का मान क्या होगा, आइए निकालते हैं m का मान। तो देखिए यहां पर क्या दिया हुआ है, minus two power m plus n, m plus one गुणा में माइनस टू पावर फोर और यहां पे माइनस टू की पावर सिक्स है, ठीक है। तो अब यहां पर हमें निकालना है फॉर्मूले से, तो कैसे निकालेंगे देखिए यहां पे फॉर्मूला क्या लगेगा, आधार समान है, बीच में गुणा का निशान है, तो यहां पे सूत्र क्या लगता है जो कि अभी हमने पढ़ा ही था, क्या था, a to the power m गुणा a to the power n, तो हो जाएगा m plus N, ये हो जाएगा। तो यहां पर हो जाएगा minus two m plus one plus four बराबर माइनस टू की पावर सिक्स, ठीक है, ये हो गया। आधार समान है, घातें जुड़ गई, आप देख ही सकते हैं आधार समान तक घातें जुड़ गई, तो माइनस टू और ये हो जाएगा हमारा m plus five minus two six, minus two से माइनस टू कैंसिल हो गया, तो m plus five बराबर सिक्स, तो m बराबर हो गया सिक्स माइनस फाइव, तो m की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। M की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। आप चाहें तो चेक भी कर सकते हैं। देखिए यहां पर अगर मैं वन रखता हूं तो यहां कितना हो जाएगा, एक और एक दो हो जाएगा, और आधार समान तो घातें जुड़ जाएगी तो दो और चार छह हो जाएगा, जिसकी इसके बराबर हो जाएगा, तो m बराबर मेरा वन आंसर आ गया। क्या रूल लगाया आपको पता ही था, यहाँ पे ये सूत्र लगा है, सूत्र को आप लोग अच्छे से देखिएगा, आप लोग भूल मत जाना, क्योंकि सारे सारा जो है वो फॉर्मूले पे डिपेंड कर रही है सारी चीजें। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। दो बटा पांच की घात माइनस तीन का मान होगा, है ना। चलिए, मतलब अगर इसका मुझे मान निकालना है दो बटा तीन पांच को, तो सबसे पहले घात को मुझे क्या करना पड़ेगा, धनात्मक करना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाएगा, दो बटा पांच की घात अगर माइनस तीन दी है तो हम इसको कर लेंगे पांच बटा दो की घात तीन, तो पांच गुणा पांच गुणा पांच, दो गुणा दो गुणा दो, तो पचम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, एक सौ पच्चीस बटा आठ, है ना। ये कौन से रूल से हुआ, अगर a upon B की पावर है ना माइनस में होती है तो b upon ए कर देते हैं, मतलब इसका प्रतिलोम कर देते हैं, तो यही पावर काय में हो जाती है, हमारी प्लस में आ जाती है। तो 125 बटा आठ मेरा इसका राइट आंसर है, जो कि हमारा आ भी गया। मतलब छोटी छोटी चीजें जिसको हम लोग बहुत अच्छे से कर रहे हैं, बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, सारी चीजें हमारी हो गई हैं, सॉल्व हो गई हैं। छठे क्वेश्चन कर लिया है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं क्या दिया हुआ है। चलिए माइनस तीन और उस पे माइनस चार है ना, तो अब इसका मान होगा, तो सबसे पहले देखिए माइनस चार है, तो सबसे पहले मुझे घात को धनात्मक करना पड़ेगा। तो ये क्या है, माइनस तीन है और माइनस तीन पे घात धनात्मक वो माइनस चार है, तो सबसे पहले घात को धनात्मक करेंगे तो ये हो जाएगा एक बटा माइनस तीन की घात चार, ये हो गई धनात्मक। अब अगर मैं आपको बताऊं कि अगर कोई भी संख्या माइनस में होती है और उसके ऊपर अगर घात जो होती है वो अगर हमारी सम संख्या होती है तो आंसर क्या होता है हमारा, हमेशा पॉजिटिव ही आता है। मतलब कैसे, माइनस तीन गुणा माइनस तीन गुणा माइनस तीन गुणा माइनस तीन, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, minus minus plus, plus minus minus, minus minus plus, एक बटा इक्यासी मेरा राइट आंसर प्लस में आ गया। तो यहां पर ये रूल लगाया, मतलब अगर हमारे पास कोई भी संख्या के ऊपर नेगेटिव पावर होती है तो अगर हम उसको पॉजिटिव कर लेते हैं नीचे लाकर, ये इसका फाइनल आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर सात खत्म होता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है और उसको करने का तरीका क्या है। अब दो की घात माइनस पांच है, इसको भी करने का तरीका क्या रहेगा आइए देखते हैं। तो यहां पर माइनस दो की पावर माइनस पांच है, जब इसको लेकर आएंगे तो ये माइनस दो की पावर प्लस पांच होगी। अब देखिए यहां पर आपको एक बात बताता हूं, मैंने क्या बताया था कि अगर कोई भी संख्या के ऊपर, कोई भी माइनस संख्या के ऊपर घात अगर सम संख्या है तो हमारा आंसर पॉजिटिव होता है, लेकिन यहां पे घात विषम संख्या है तो हमारा आंसर माइनस में ही आएगा। अगर हम दो को पांच बार गुणा करेंगे तो बत्तीस आ जाएगा, लेकिन माइनस का बत्तीस आएगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा माइनस का एक बटा बत्तीस। ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। छोटे छोटे क्वेश्चन है, समझने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है और यही क्वेश्चन हमारे बड़े बड़े क्वेश्चंस को बनाते भी हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, इसको सॉल्व करना है, आइए सॉल्व करते हैं। देखिए यहां पर सबसे पहले दिया है, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहां दिया है दो की घात माइनस पांच भाग में दो की घात माइनस का दो। अब चाहे तो आप इसको सूत्र से सॉल्व करो। सूत्र से सॉल्व कैसे करेंगे, यहां पे आधार समान है तो घातें क्या हो जाएंगी, घट जाएंगी, तो कितना हो जाएगा दो माइनस का पांच माइनस का दो, ठीक है, तो दो माइनस का पांच प्लस का दो, तो दो में से पांच, पांच में से दो गया तो माइनस का तीन, तो आ गया दो की घात तीन, तो हो जाएगा दो गुणा दो गुणा दो, तो एक बटा आठ। तो ये मेरा आंसर हो जाएगा प्लस का एक बटा आठ, ठीक है, ये तो मेरा आंसर हो गया। लेकिन चाहता तो मैं इसको दूसरे तरीके से भी कर सकता था। कैसे कर सकता था? यहां पर अगर हम लोग चाहें तो यहां पर आप लोग सबसे पहले अपनी घात को पॉजिटिव कर लो। पॉजिटिव करने के बाद यहां पर आप लोग इसको पॉजिटिव करने के बाद यहां पर अगर जो कैंसिल हो रहा है आप उसको कैंसिल भी कर सकते हो। कैसे? देखिए, अगर इसको हम दूसरे तरीके से करके देखें तो ये क्या हो जाएगा, दो बटा पांच, तो एक बटा दो की घात पांच और भाग में दो सही दो की घटा दो की घात दो, ठीक है। दो को हम पांच बार गुणा करते हैं तो बत्तीस आता है और ये हो जाएगा चार। अब क्या हो जाएगा, एक बटा बत्तीस और ये गुणा में चार बटा एक, चार एकम चार, चार अठे बत्तीस, तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, एक बटा आठ। मतलब कैसे भी करो हर चीज का सॉल्यूशन है, तो हमने इसको सॉल्यूशन से सॉल्व कर लिया, तो ये हो गया आंसर। मतलब मैं आपको बताऊं सूत्र का, मैं आपको एक्चुअल मतलब बताता हूं सूत्र क्यों बने। सूत्र इसलिए बने क्योंकि आप लोग क्या होता है कि बड़ी-बड़ी चीजों को सूत्र की सहायता से बहुत अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं, इसलिए सूत्र बने। अगर आप लोगों को सीधा सैंपल से सॉल्व करना होता तो कर सकते हो, वो क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन सूत्र से क्या होता है वो क्वेश्चन को आसान बना देते हैं सॉल्व करने के लिए। जैसा कि ये हुआ, ये क्वेश्चन को आसान हो गया। इस क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा लगा कि पांच बार गुणा करो, फिर उसको दो बार गुणा करो, फिर उसको उल्टा करो, तब जाके सॉल्व होता। तो ये दोनों तरीके हैं, आपको जोन तरी-, जोन सा तरीका अपना है, लेकिन आपको अगर एग्जाम है तो आपको ये वाला फॉर्मूला बताना पड़ेगा कि हमने ये वाला फॉर्मूला यहां पर लगाया है। और अगर आपको यहां पर, अ, MCQs में आए तो आप MCQs में तो पीछे करना है, आपको केवल आंसर, राइट आंसर पे टिक लगाना है, तो आप वो कैसे भी मेथड से करो, वो आपकी मेथड देखी नहीं जाएगी, है ना। अब यहां पर है मान ज्ञात करना, आइए मान ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले यहां पर हमें दिया है तीन की घात माइनस एक प्लस चार की घात माइनस एक माइनस एक भाग पांच की घात माइनस एक, ठीक है। सबसे पहले मेरी घात जो है ना, सबसे पहले मैं उसको पॉजिटिव करता हूं। कैसे करूंगा, ये हो जाएगा एक बटा तीन, ये हो जाएगा एक बटा चार माइनस एक भाग में एक बटा पांच, तो ये हो जाएगा चार तिया बारह, ये हो जाएगा चार प्लस तीन भाग में एक बटा पांच, तो ये जाएगा सात बटा बारह भाग में एक बटा पांच, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, यहां पर हमारा जो क्वेश्चन है, अब आप लोग इसके अंदर क्या कर सकते हो और उसके बाद इस क्वेश्चन को कहां तक ले जा सकते हो। देखिए हमने क्या करा, सबसे पहले चार तिया बारह है ना, और चार एकम चार, तो चारों तीन सात, सात बटा बारह और एक बटा पांच, ठीक है ना। यहां पर ये कैसे हुआ आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन कैसे गया और कैसे सॉल्व हुआ। एक बार आप अच्छे से देखिए, यहां पर एक बटा तीन है, मैंने इसको पॉजिटिव नीचे लेके पॉजिटिव आ गया, यहाँ पे एक बटा चार हो गया, उसके बाद यहाँ पे माइनस वन था, है ना। अभी हमने माइनस वन जो था वो हमने ये लिख दिया माइनस वन। अब क्या कर सकते हैं, अब इसको वापस से हम लोग चेंज करेंगे तो ये बारह ऊपर आ जाएगा, सात नीचे आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा बारह बटा सात, और यहाँ पे भाग का निशान है और ये एक बटा पांच है। अब क्या होगा, अब ये यहां पर थोड़ा सा और चेंज हो जाएगा और यहां पर ये हो जाएगा हमारा बारह बटा सात गुणा में पांच बटा एक, तो बारह पंजे साठ बटा सात, तो साठ बटा सात मेरा आंसर हो गया, ये रहा, है ना। क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखो, माइनस का मतलब क्या होता है, अगर हमारे एक बार और बता देता हूं, अगर किसी भी संख्या के ऊपर घात माइनस में होती है, किसी भी संख्या के ऊपर घात अगर माइनस में होती है तो उसको पॉजिटिव करेंगे तो बी अपॉन ए हो जाएगा, तो यही काय में हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो हमने एक छोटी बात ध्यान में रखी और आपको भी ये बात समझ में आना चाहिए कि अगर घात को अगर माइनस करने में है तो उसको पॉजिटिव करने के लिए आप उसको एक के बटे में ले आओ, है ना, तो ये हमारी घात काय में हो जाती है, पॉजिटिव हो जाती है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन, हमारा आंसर भी आ गया। क्वेश्चन नंबर दस तक कर लिए, पंद्रह क्वेश्चन और सॉल्व करना है जिससे हमारा ये MCQs है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना है जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। इसको सॉल्व कैसे करना आइए देखते हैं। ये है एक बटा दो घात माइनस दो प्लस एक बटा तीन घात माइनस दो प्लस एक बटा चार घात माइनस दो और आगे क्या। तो मैंने क्या बताया, सबसे पहले आप अपने घात को जो माइनस में लिखी है उनको आप पहले पॉजिटिव कर दो। कैसे करोगे, ये दो है, ये दो हो जाएगा प्लस में, ये तीन है तो यहां हो जाएगा दो प्लस में, और यहां चार है ये भी हो जाएगा प्लस में, है ना। आप नीचे वन मत लगाओ, कोई बात नहीं, वन मत लगाओ। ये हो जाएगा दो दूनी चार, तीन तिया नौ, चार चौको सोलह, सोलह और चार बीस, सोलह और चार बीस, बीस और नौ उनतीस, आंसर आ गया ट्वेंटी नाइन, जो कि मेरा राइट आंसर ये रहा, है ना। मतलब ये माइनस में लिखा है तो बहुत से लोग इसको ऐसा भी करेंगे, नीचे वन लिख देंगे। वन लिखने, नीचे वन लिखने से कोई मतलब नहीं है, नीचे वन का कोई वैल्यू नहीं होती है, है ना। वन अपॉन टू की होगी लेकिन टू अपॉन वन की नहीं होगी। तो यहां पर इसको ऐसा सॉल्व कर लिया, इजीली आंसर आ गया। आप लोगों ने इसको देखा, समझा और समझ में भी आया कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व हुआ, किस तरह से हम क्वेश्चन को ले गए, कहां से इसको सॉल्व किया, सारी चीजें आपके सामने मैंने एक्सप्लेन करके बता दी। आगे आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब इसको सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करना है इसको, यहां पर आपको दिख रहा है कि एक बटा तीन है, घात माइनस में लगी है, और यहां पर एक बटा दो है, माइनस ऊपर लगा हुआ है, और यहां पर भाग में एक बटा तीन की पावर माइनस तीन है। अब इसको सॉल्व करना है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पर ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन में यहां पे बड़ा ब्रैकेट लगा हुआ है, है ना। तो सबसे पहले यहां पर हम भी बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे और यहां पर एक बटा तीन है, घात माइनस का तीन है और एक बटा दो है और माइनस का तीन, देन ब्रैकेट क्लोज, और भाग में एक बटा चार, देन माइनस का तीन। आंसर क्या आएगा? सबसे पहले मैं अधिकतर बार कहता हूं अपनी घातों को माइनस अगर रहती है तो उसको प्लस बनाओ। कैसे बनाओगे? तो ये तीन की घात तीन हो जाएगा और दो की घात तीन हो जाएगा और ये हो जाएगा चार की घात तीन। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ और तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, चार चौको सोलह, सोलह चौको चौसठ, ये हो गया। ठीक है, पहला इतना काम हो गया, तीन तीन का कर दिया। अब सत्ताईस में से आठ को अगर हम माइनस करेंगे तो सत्ताईस में से अगर आठ को माइनस करेंगे तो सत्रह में से आठ को माइनस करेंगे तो सत्रह में से जब आठ को घटाएंगे तो यहां हो जाएगा एक दो, है ना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, कितना बचा, नौ बचा। ठीक है ना, यहां पर हमारे पास नौ बच के आया। एक सेकंड फिर से माइनस करिए, सत्रह में से जब नौ को माइनस करेंगे, देखिए यहां है सत्ताईस और यह है आठ, तो सत्ताईस में से अगर आठ को माइनस करेंगे तो हमारे पास, अगर हम सत्ताईस में से दस को माइनस करते हैं तो आ जाता है कितना, सत्रह, तो यहाँ पे कित-, कितना आ जाएगा सत्रह, और सत्रह में से कितना हो जाएगा और कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा उन्नीस। ठीक है ना, मतलब यहाँ पे हमारा, अ, एक और बढ़ जाएगा तो यहाँ पे उन्नीस हो जाएगा। ठीक है ना, तो यहां पर हम लोग अगर देखते हैं कि यहां पर हमारा जो आंसर है वो क्या आ रहा है, अगर हम आपको चेक करना है तो उन्नीस, उन्नीस और आप लोग आठ को करो तो बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस आ रहा है ना। मतलब आप जब प्लस करते हो तो अगर आपको लगता है कि मेरे को थोड़ा कैलकुलेशन थोड़ा फास्ट करना है तो आप लोग उसको अपने, अ, दिमाग से कर सकते हो कि उसको कैसे कर सकते हैं, बार-बार आपको बोर्ड पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी या अपनी कॉपी में करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहां पर हमारा कितना आंसर आ गया, उन्नीस भागित चौसठ। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब इसके आगे उन्नीस बटा चौसठ आ रहा है तो क्या मेरा आंसर सही है, इसको ऐसा भी लिख सकते हैं उन्नीस बटा चौसठ ऐसा भी लिख सकते हैं। तो यह मेरा आंसर बिल्कुल सही है, उन्नीस बटा चौसठ बिल्कुल सही आ गया, है ना। प्लस माइनस अगर ठीक से नहीं होता है तो हमारी गलती हो जाती है। तो आप लोग अगर प्लस माइनस करते हो तो सबसे बढ़िया अपने कैलकुलेशन में फिंगर्स का यूज करा करिए। फिंगर्स कैलकुलेशन में बहुत अच्छी होती है, सारी कैलकुलेशन बहुत अच्छे से हो जाते हैं इसके अंदर। प्लस करना माइनस करना, बस थोड़ा सा ध्यान रखा करो। ये हो गया हमारा आंसर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहां पर अब आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा, थोड़ा सा क्वेश्चन थोड़ा डेंजरस दिख रहा होगा, इसको सॉल्व कैसे करना है आइए, बहुत इजी मेथड है सॉल्व करने की। सबसे पहले बड़ा ब्रैकेट बना हुआ है, फिर उसके बाद करली ब्रैकेट बना हुआ है, फिर उसके बाद ये ब्रैकेट बना हुआ है, माइनस एक बटा दो है, फिर फिर दो है, फिर करली ब्रैकेट के बाद माइनस दो है, फिर बड़े ब्रैकेट के बाद माइनस एक है। देखिए क्या होता है, सबसे पहले बड़े ब्रैकेट ओपन होंगे तो पहले इसका और इसका मल्टीप्लाई होगा, है ना, मतलब ब्रैकेट खोलते जाएंगे और घातों का मल्टीप्लाई होता जाएगा। तो अब क्या हो रहा है भैया, देखिए माइनस का एक बटा दो और यहां पे तो दो लगा हुआ है, माइनस माइनस प्लस हो गया, इसका और इसका मल्टीप्लाई हुआ तो बच गया दो। चलिए अब ये करली ब्रैकेट ओपन होगा तो कितना हो जाएगा, माइनस का एक बटा दो और ये हो जाएगा दो गुणा दो, तो माइनस का एक बटा दो तो हो जाएगा चार। ठीक है, अब हमारा आंसर आ जाएगा कितना, हम एक बटा दो को चार बार गुणा करेंगे, मतलब माइनस के एक बटा दो को चार बार गुणा करेंगे तो देखो माइनस का एक बटा दो गुणा माइनस का एक बटा दो गुणा माइनस का एक बटा दो गुणा माइनस का एक बटा दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, minus minus plus, plus minus minus, minus minus plus, मतलब प्लस का एक बटा सोलह मेरा आंसर आ गया, ये है मेरा आंसर। ठीक है ना। तो आप लोगों ने देखा जैसे जैसे ब्रैकेट ओपन होते जाते हैं, ये इसका इसमें मल्टीप्लाई होगा तो ये ब्रैकेट ओपन हो गया, इसका इसमें मल्टीप्लाई हो गया तो ये ब्रैकेट ओपन हो गया, और फिर जब इसको हमने चार बार मल्टीप्लाई कर दिया तो ये वाला ब्रैकेट भी ओपन हो गया। बस इसके अलावा इसके अंदर कुछ नहीं करते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब ये वाला क्वेश्चन है, x का मान निकालना है, बड़ा ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से ये क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम्स में भी पूछे जाएंगे, MCQs में भी आ सकते हैं ये वाले क्वेश्चंस, और ये चार नंबर से कम क्वेश्चन नहीं आता है। ठीक है ना। चलिए ये लिखा है सात बटा बारह की घात माइनस चार गुणा सात बटा बारह घात थ्री एक्स बराबर सात बटा बारह पांच। ठीक है, अब यहां पर सात बटा बारह है, सात बटा बारह है, सात बटा बारह है। सबसे पहले आधार सामान्य घातें जोड़ देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, सात बटा बारह, तो हो जाएगा माइनस चार प्लस थ्री एक्स बराबर सात बटा बारह तीन। ठीक है, अब इससे ज्यादा ये सॉल्व नहीं हो सकता, सात बटा बारह से सात बटा बारह कैंसिल हो गया, तो माइनस चार प्लस थ्री एक्स बराबर तीन, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री एक्स तो ये रहा, तो हो जाएगा तीन प्लस चार, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स बराबर सात, तो x बराबर कितना हो जाएगा भैया, x बराबर हो जाएगा सात बटा तीन। ठीक है, अब x का मान सात बटा तीन तो आ गया है, लेकिन क्या ये आंसर बिल्कुल सही होगा? एक बार चेक करना पड़ेगा कि भाई सात बटा तीन जो आया वो मेरा आंसर बिल्कुल सही आया कि नहीं आया। तो चलिए इसको चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहां पर आप रख के देखिए क्या आपका आंसर तीन के बराबर आ रहा है। तो चलो एक बार चेक कर लेते हैं। तो माइनस चार प्लस तीन इंटू सात बटा तीन, तीन से तीन कैंसिल हो गया, माइनस चार प्लस सात तो तीन बराबर तीन, तो आंसर आ रहा है सात बटा तीन। तो यहां पर हमारा जो आंसर आ रहा है वो सात बटा तीन आ रहा है। तो क्या ये और ये आंसर मैच हो रहा है? तो भाई मेरा जो आंसर आ रहा है इसमें ये आ रहा है और उसमें आंसर ये आ रहा है, तो क्या आंसर कौन सा सही है, है ना। अब यहां पर थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि यहां पर पांच था, सबसे पहली बात तो यहां पर एक गलती ये कर दी कि यहां पर पांच था, तो ये भैया ये हो जाएगा पांच, तो ये भी हो जाएगा आपका पांच, तो ये कितना हो जाएगा पांच में से तो हो जाएगा पांच और चार, तो यहां हो जाएगा नौ। ठीक है, तो यहां कितना हो जाएगा नौ, तो तीन तिया नौ, तो यहां पर आ जाएगा तीन, तो आंसर कितना हो जाएगा तीन। ठीक है, तो वो इसलिए मैं समझ रहा था, मेरे को लग रहा था भाई ये क्या हो गया, मैंने थोड़ा सा इसका ध्यान नहीं दिया, आप लोग एक बार इसको देख लीजिएगा, है ना। तो यहां पर हमारा आंसर हो गया तीन, और आंसर की अगर जांच करना है तो यहां आप तीन तिया नौ करो तो नौ में से चार जाएंगे तो पांच आ जाएगा, तो अब भी आंसर आपका सही आएगा। तो ये हमारा आंसर है और इस तरह से हमने क्वेश्चन के आंसर को किया। तो आप लोग भी ध्यान दीजिएगा, आप लोग भी थोड़ा सा इसको ठीक से उतारिएगा, हो जाता है कभी कभी, पर आप इसको सावधानी से उतारिए, आपकी गलती नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहां पर दिया है, अब यहां पर x बराबर होगा। अब देखिए यहां पर क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, किस तरह से करना है। अब आपके सामने एक नया क्वेश्चन दिख रहा है, अब ये नया क्वेश्चन है, इसको कैसे सॉल्व मैं करूंगा और कहां तक इसको मैं ले जाऊंगा, सारी चीजें किस तरह से करूंगा और उसके बाद यहां पर क्या मान आने वाला है। तो अब देखिए यहां पर सबसे पहले दिया है दो three x minus one plus दस भाग में सात बराबर छह। अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, क्या लगता है आपको ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा? यहां पर आपको किस चीज की कमी लग रही है, क्योंकि यहां पर टू और दो की घात थ्री एक्स माइनस वन है और यहां पर दस है, है ना, और भाग में सात बराबर छह है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम क्या ट्रिक अपनाएंगे, है ना। अब आपको लग रहा होगा सर ये क्वेश्चन तो अब हमें पता नहीं है, अब इनमें से आंसर कैसे आएगा। तो मैं आपको एक तरीका बताता हूं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, है ना। यहां पर हम एक एक करके एक एक करके हम यहां पर x की वैल्यू को पुट करके देखते हैं। मतलब ये हम एक तरह से एक तरह से हम टेस्ट लगा रहे हैं। अगर हम x की वैल्यू यहां पर दो रखते हैं तो अगर वो छह के बराबर आ जाता है तब तो मेरा आंसर ठीक है। एक बार रख के देखते हैं, आइए। तो दो तीन गुना माइनस का दो माइनस का वन प्लस दस भाग सात, तो कितना हो जाएगा ये? दो तिया छह, दो तिया छह है ना, ये हो जाएगा आपका दो तिया छह, तो माइनस छह और माइनस सात, माइनस एक माइनस का सात प्लस दस भागित सात, तो ये तो मेरे हिसाब से ये तो छह के बराबर नहीं होने वाला है, इसको तो हटा दो, तो ये तो नहीं हो सकता है। अगर अब यहाँ पे जीरो मानते हैं, जीरो बनाते हैं तो जीरो रखते हैं, चलिए तो जीरो रखने पे क्या मिलेगा आपको भाई, देखिए यहां पर ये हो जाएगा जीरो प्लस दस और भाग में सात बराबर छह, तो यहां हो जाएगा वन, चूंकि ग्यारह बटा सात आ जाएगा जो कि छह के बराबर नहीं होगा। अब आता है एक, तो चलिए अब एक रख के देखते हैं, तो यहां जाएगा दो, तीन गुणा एक माइनस वन प्लस दस भागित सात बराबर छह। अब क्या करते हैं भाई, यहां पर हम ये हो जाता है कितना, तीन में से एक जाएंगे तो दो बचेगा, तो हो जाएगा दो दूनी चार, ठीक है, और यहां पे सात और यहां पे छह, तो हो जाएगा चौदह, तो हो जाएगा सात दूनी, तो यहां पे दो आएगा पर उधर छह आ रहा है। अब क्या करें, यहां पर एक भी रख लिया, अब आप रख के देखिए यहां पर दो, जो प्लस का टू है वो रख कर देखिए क्या आपका आंसर बनेगा। तो चलिए प्लस का टू रख के और देख लेते हैं, तो प्लस का टू रखने पे आपको क्या मिल रहा है देखते हैं। तो यहां पर दो, तीन गुणा दो माइनस वन प्लस दस भागित सात, तो तीन दूनी छह, छह में से एक गया तो कितना बचा पांच। देखिए तीन दूनी छह, छह में से एक गया, तीन दूनी छह, छह में से एक गया तो कितना बचा पांच, दो की घात पांच प्लस दस भागित सात, ठीक है। अब क्या होगा, यहां पे हो जाएगा पैंतीस, बत्तीस, दो को पांच बार गुणा करते तो बत्तीस आता है, प्लस दस, सात बराबर छह, तो कितना आ जाएगा फोर्टी टू बराबर सात बराबर छह, तो सात छंग बयालीस, तो छह बराबर छह, तो आंसर कितना है मेरा, राइट आंसर वो हो गया टू। तो इस तरह से टेस्ट करते हैं और आप लोग x की वैल्यू रख के देखो आपका आंसर क्या आता है। तो यहां पर हमारा जो राइट आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, वो यहां पर आपका छह जो है वो आ जाएगा, किस पे, दो रखने पे आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया और यहां पर हमारा पंद्रह क्वेश्चन जो है वो आसानी से सॉल्व हो गए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। यहां पर अब आप लोग जानते हैं इसका आंसर क्या है। अगर किसी भी संख्या के ऊपर घात अगर जीरो लगी हुई होती है तो उसका आंसर क्या होता है, वन होता है, जो कि हम लोग कर ही चुके हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा आप लोग जानते हैं, तुरंत मैं करके दिखाता हूं, पर एक बार आप लोग अच्छे से देख लीजिए।
तो चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे लिखा है माइनस का पांच बटा तीन और यहाँ पे माइनस वन लिखा है, तो ध्यान रखना कभी भी अगर हम इसका प्रतिलोम करते हैं, प्रतिलोम मतलब उल्टा करते हैं, तो ये माइनस चिन्ह नहीं हटता है, ये माइनस चिन्ह तो रहता है, माइनस चिन्ह केवल घात का हटता है। तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का तीन बटा पांच ये हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा, माइनस का तीन बटा पांच, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो यहां पर आपने देखा कि यहां पर अगर माइनस होता है और अगर घात में भी माइनस होता है तो यहां का माइनस नहीं हटता है, घात का माइनस हट जाता है। ठीक है ना, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहां पर दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन, माइनस का एक बटा दो और घात तीन, माइनस का एक बटा दो है और घात अगर तीन दी हुई है, तो ध्यान रखना कभी भी मैं हमेशा बोलता आ रहा हूं कि अगर माइनस में कोई संख्या रहती है और उसके ऊपर घात विषम रहती है तो हमेशा आंसर माइनस में ही आएगा, मतलब नेगेटिव आएगा। और अगर घात अगर पॉजिटिव होती है, मतलब अगर घात आपकी सम संख्या होती है तो आंसर हमेशा आपका पॉजिटिव आता है। तो यहां पर देखिए, अगर मैं माइनस एक बटा दो गुणा माइनस एक बटा दो गुणा माइनस एक बटा दो करता हूं तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ और एक, minus minus plus, plus minus minus, तो माइनस का एक बटा आठ मेरा आ जाएगा उत्तर। ठीक है ना, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। मतलब अगर मेरा माइनस का एक बटा दो पे घात अगर प्लस की तीन होती तब ये एक बटा, तब ये मतलब कितना आता, माइनस का एक बटा आठ ही आता। लेकिन अगर यहां पे पावर प्लस में होती, मतलब सम संख्या होती, ये विषम संख्या इसलिए माइनस में आया, सम संख्या होती तो आंसर प्लस में आता। ठीक है, अब वो जो भी आता पर वो आंसर काय में आता, प्लस में आता। तो यहां पर इस चीज का आप लोग ध्यान से समझेगा। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहां पर दिया है माइनस का तीन बटा चार की घात दो है, तो यहां पे माइनस का तीन है बटा चार है और एक घात दो है, तो यहां पर आंसर क्या आएगा, देखिए माइनस तीन गुणा माइनस तीन और चार गुणा चार, तो तीन तिया नौ, माइनस माइनस प्लस चार चौको सोलह, तो नौ बटा सोलह मेरा इसका राइट आंसर होगा। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है समझते हैं। अब यहां पर थ्री सिक्स सेवन और तीन जीरो लिखा को मानक रूप में व्यक्त कीजिए। देखिए मानक रूप इसमें से क्या हो सकता है। सबसे पहले मानक रूप होता क्या है, आप लोगों ने देखा होगा कि मैं आपको अधिकतर बता चुका हूं कि कभी भी बहुत ज्यादा दूरी के लिए हम उसको एक मानक रूप में लिखते हैं, जैसे सूर्य से चंद्रमा की दूरी या चंद्रमा से पृथ्वी की दूरी, ये इतनी ज्यादा होती है कि उसको हम लोग एक मानक रूप में व्यक्त करते हैं। तो यहां पर मानक रूप में लिखने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले यहां पर थ्री सिक्स सेवन और चार जीरो है, एक दो तीन और चार, कितने हैं, एक दो तीन चार, चार जीरो है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहां पर अंतिम में हमको एक एक दशमलव ढूंढना पड़ेगा। मतलब आपको अगर क्वेश्चन के बीच में कहीं दशमलव नहीं दिख रहा है तो हमको दशमलव यहाँ से उठाकर यहाँ लाना पड़ेगा। तो ये कितना हो जाएगा? 3.67। अब दशमलव कितना लेकर आए? एक दो तीन चार पांच छह, तो 10 की घात प्लस का 6, ठीक है ना। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा? 3.67 10 की घात प्लस का 6। तो यहाँ पर अगर दशमलव नहीं मिलता है तो दशमलव आपको कोने में मिलेगा, बिल्कुल एंड में मिलेगा। तो दशमलव को इधर लाए, तो जब इधर लाते हैं तो घात क्या होती है? प्लस में होती है। ये बात का आपको ध्यान रखना है। तो ये हमारा राइट आंसर हो गया, हमारा 20वां क्वेश्चन खत्म हो गया। आगे आते हैं अगले क्वेश्चन पे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। यहां पर दिया है 3.0000463 मानक रूप में लिखिए। देखिए यहां पर लिखा है थ्री पॉइंट एक दो तीन चार, एक दो तीन और चार, और ये 463, ठीक है। अब इसको मुझे मानक रूप में लिखना है। तो देखो दशमलव हमेशा खसक के पहली संख्या के बाद चला जाता है, ठीक है, हमेशा पहली संख्या के बाद ही दशमलव आएगा। तो 4.63 into ten to the power, दशमलव कितना खस के? एक दो तीन चार पांच, तो माइनस पांच। अगर इस दिशा में जाते हैं तो घात आ जाती है माइनस की। तो हमारा आंसर इसमें से क्या होगा? माइनस पांच, ये रहा, बिल्कुल ठीक है, है ना। है क्वेश्चन इजी, बट आपको ध्यान देना पड़ेगा कि क्वेश्चन को करने का किस तरह से क्वेश्चन को करने का तरीका है, क्या करते हैं क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए। छोटी छोटी बातें आप लोग ध्यान रखिए, आप बिल्कुल अपने क्वेश्चनों को बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आगे आते हैं अगले क्वेश्चन पे। मानक रूप में लिखिए, इसको भी मानक रूप में लिखना है। तो चलिए यहां पर कितना है? जीरो पॉइंट, कितने जीरो है? एक दो तीन चार पांच, तो एक दो तीन चार पांच और ये दिया है सात, ठीक है। अब इसको मानक रूप में लिखना है। भाई देखो दशमलव को यहां से उठाया और एक संख्या के बाद ले गए, तो सात गुणा दस की घात कितना लेके गए, इस दिशा में जा रहे हैं तो हमारी घात माइनस में रहेगी, ठीक है। तो एक दो तीन चार पांच छह, तो दस की घात माइनस छह, तो सात गुणा दस की घात माइनस छह, ये मेरा आंसर है। तो हमने क्वेश्चन को बहुत इजी बना दिया ताकि आप लोग उसको बहुत अच्छे से समझ पाए, कर पाए, तो आप लोगों का आंसर ये बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 22 खत्म हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। यहां पर दिया है मानक रूप होगा। अब इसका मानक रूप क्या होगा? यहां पर दिया है three eight four four six seven एक दो तीन। अब इसका मानक रूप लिखना है, तो इसके मानक रूप के लिए हम लोग क्या करेंगे, दशमलव कहीं नहीं है, यहां से लेंगे दशमलव और इधर लेकर आ जाएंगे, तो कितना हो जाएगा तीन दशमलव आठ चार चार छह सात, ठीक है, आठ चार चार छह सात, कितना खस के एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो दस की घात आठ। तो यहां पे देख सकते हैं आप लोग हमारा जो आंसर है वो क्या आ रहा है, ये आ रहा है। तो यहां पर ये हो गया आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है और बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन में आप लोग क्या करोगे एक बार अच्छे से देखो, फिर मैं आपको बताता हूं इस क्वेश्चन के अंदर करना क्या है। यहां पर दिया है दो दशमलव पांच, दो दशमलव पांच और दस की घात क्या है चार। अब इसको लिखना है सामान्य रूप में। तो देखो सामान्य रूप में लिखने के लिए सबसे पहली बात क्या है कि ये जो है दस की घात चार है, चूंकि इसमें क्या है संख्या क्या है मतलब घात क्या है प्लस है, तो प्लस है तो हमको इस तरफ जाना है तो दो। अब इसके बाद आप लोग कितने, आपको कितने जीरो गिनना है, कितनी है दस की घात चार है। तो यहां पर आप लोग को जब भी आप लोग अगर इस तरह के चुनते हैं तो यहां पे आप लोग क्या करेंगे, इसको जोड़ के साथ में आप लोग इसके आगे जीरो बढ़ा देंगे तो ये हो जाएगा एक दो तीन और चार। तो यहां पर यह हो गया हमारा क्वेश्चन और इसका आंसर ये हो गया। क्यों? क्योंकि एक बात बताइए, यहां पर अगर हमको बोलते मानक रूप में बदलना तो यहां से जीरो पकड़ते और यहां से उठा के इधर लेके आते तो 2.5 ये हो जाता, गुना कितना खींच के लाए एक दो तीन चार, तो 10 की घात कितना हो गया चार लेकर आए ना, तो इसका मानक रूप को जब सामान्य रूप में बदला तो ये हो गया पच्चीस हजार, तो ये हो गया इसका सामान्य रूप। आया समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहां पर इसका मानक रूप होगा, यहां पर दिखा है एट एट फोर एट, इसका मानक रूप लिखना है तो दशमलव यहां है। अब दशमलव को जब यहां से लेकर इधर लेकर आएंगे तो कितना हो जाएगा 8.848 गुना कितना लेकर आए एक दो तीन, तो 10 की घात तीन। ये मेरा फाइनल आंसर हो गया। आप लोग देख ही सकते हैं कितना आसान है मानक रूप में बदलना। तो हमने आपके इस चैप्टर को इसका आंसर ये हो गया। तो मतलब हमने आपका ये जो क्वेश्चन है जो हमने मानक रूप में बदलने वाले और इसके पहले भी घातांक और घात के जितने भी क्वेश्चन थे, तो आपके एक्सरसाइज के अंदर जितने भी क्वेश्चन हो सकते थे वो हमने सबसे पहले आपके जो दसवें अध्याय के अंदर जो प्रश्नावली थी दस दशमलव एक, दस दशमलव दो, पहले हमने उसको खत्म किया। उसके बाद फिर हम लोगों ने यहां पर आपका जो मानक रूप है उसको खत्म किया और MCQs के अंदर फॉर्मूले और सारे क्वेश्चन यहाँ पे कवर किए, वो भी आपकी एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस करवा देते हैं। तो आप लोग वो सारी चीजें देखिए, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो कमेंट में आप मेरे से पूछ सकते हैं, सर इसको आप दोबारा बता दीजिए, मैं आपको जरूर बताऊंगा, पर एक बार आप देखिए जरूर, कमेंट जरूर करिए ताकि हमको समझ में आ जाए कि आपको हमारे वीडियो कैसे लग रहे हैं। तो चलिए यहां पर हमारा MCQs होता है खत्म। आगे बहुत जल्दी आपके सामने नया अध्याय लेकर आएंगे, चलिए बने रहिए।
मैग्नेट ब्रेन के साथ। आप लोग हमारे वीडियो कैसे देख सकते हैं, क्या-क्या तरीका है देखने का, मैं आपको वो पूरा बताता हूं। यहां पर आप लोग वीडियो देखने के लिए सबसे पहले YouTube का सहारा ले सकते हैं। YouTube पे आप लोग मैग्नेट ब्रेन को टाइप करके प्लेलिस्ट में जाकर आप सारे वीडियो आराम से देख सकते हैं, या तो फिर आप लोग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पर ऐप डाउनलोड करने के बाद भी आप लोग वीडियो बहुत आसानी से देख सकते हैं, या फिर आप लोग मैग्नेट ब्रेन को डायरेक्ट आप गूगल पे डालिए, वेबसाइट पे, वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगा, पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, वहां से भी आप लोग अपनी क्लासेस में बहुत आसानी से जा सकते हैं। अगर आपको हमारे नए नए अपडेट्स चाहिए कि अब क्या आने वाला है, अब क्या आने वाला है, तो आप लोग एफ बी, ट्विटर, इंस्टा, इसके माध्यम से भी आप लोग हमको देख सकते हैं। यहां पर हमारे जो कोर्सेज हैं, हाई क्वालिटी एजुकेशन तो मिलती है, साथ में आपको जितने भी टॉप कोर्सेज हैं, सीबीएसई आपको हिंदी मीडियम में मिलेगा, इंग्लिश मीडियम में मिलेगा, आपको NTSE, olympiad, CUET, IIT, JEE, NEET, UP Bihar board, spoken English, banking, insurance, RRB, SSC, UPSC और जैप क्लैप जैसे कोर्सेज आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। यहां पर आपको कोई चार्ज नहीं देना है। तो बस अगर आपके बड़े भाई बहन हो जो आप ये वाली क्लास में हो, आप उनको बताइए मैग्नेट ब्रेन के बारे में। अगर आपके छोटे भाई बहन हो जो 8 से लेकर ट्वेल्थ क्लास में, तो आप उनको मैग्नेट ब्रेन के बारे में बता सकते हो। और बोलिएगा जरूर कि यहां पर आपको 100% और क्वालिटी एजुकेशन मिलेगा, वो भी फ्री में मिलेगा, जिसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना है। तो बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल को देखते रहिए, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। Thank you.